नमस्कार बहुत स्वागत है अब सभी का आपके साथ मैं हूँ मम्तातिवारी वक्त हो गया है स्पेश्वल रपॉर्ट का इस रोक की एतिहास से कुडान देखने को मिली है देश को मिला है नया रॉकेट और सेटलाइट से मिलेगी आपदाओं की जौनकारी श्रीहरीकोटा के सतीश रुधवन स्पेस सेंटर से लॉंचिंग की गई है SSLBG3 रॉकेट और अब्जरवेशन सेटलाइट EOS-8 को लॉंच की आ गया है श्रीहरीकोटा के सतीश रुधवन स्पेस सेंटर से लॉंचिंग होई है और आपदा को लेकर ये अलाच देगा तो फिलाल आपको बता से आपदाओं की सठीक जानकारी देगा जिससे देश को इस नए रॉकेट और सेटलाइट से एहम जानकारिया मिलने वाली है तो इस रुधव की एतिहासिक लॉंचिंग देखने को मिली है श्रीहरीकोटा से जो आपर एक नया रॉकेट और सेटलाइट देश को मिला है और सेटलाइट से आपदाओं की जानकारी जो है वो सीधे लोगों को मिलने जा रही है और इस लॉंचिंग के बाद की तस्वीर हम आपको दिखा रही है जो आप देख सकते हैं एतिहासिक लॉंचिंग जो है ये देखने को मिली है तस्वीर आपके सामने है आपको बता दे कि इस रॉकेट और सेटलाइट से सठीक जानकारी जो है वो आपदाओं के मिल सकेगी तो सबसे छोटे रॉकेट SSLB से भेज़ा गया है और एक साल का ये मिशन आपदा का अलट देगा दुरसल आपको बता दे इंडियन स्पेस रिसर्च और्प्राइज़िशन एसरो ने देश के सबसे छोटे रॉकेट SSLB D3 से अर्थ ऑब्ज़वेशन सेटलाइट आठ कोश्री हरी कोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लांच किया है और ये सेटलाइट प्रित्वी की कक्ष से बाहर करीब 475 किलमीटर उपर इस्थापित किया जाएगा कख्षा में अंतक्षिपित कर दिया जाएगा और चलिए आगे बढ़ते हैं ओलंपिक खिलाडियों से प्यम इद्धि की बाद चीद ओलंपिक पदक विजटाओं से मिले प्यम मोदी पेरस ओलंपिक की खिलाडियों की प्यम मोदी से बुलब कात रही वो हमारे बीलिडिंग में ही रखी थी और इसलिए काफी आथलीट जो थे, उनका जो कुछ भी recovery करना था, injury management करना था, preparation भी जो करना था, वो बहुत ही आसानी से कर सके, I think बहुत सारे आथलीट को वो, you know, वो preferable था और I think उससे at least वो confidence था कि हमारे पास सब कुछ है, I think इससे भी future में भी ऐसे ही हम करते गए तो हम support दे सकेंगे हमारे आथलीट को, देखे था, डॉक्टर ने मुझे बहुत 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 बात बताई कि इस बार हमारे टीम में पहले की तुलना में minimum injuries थे, injury कम हुई है, इसका मतलब है कि खेल की हर चीज में आपके expertise आ गई है, injury होने का कारण वही होता है कि हमें, खेल के समन्द में कु आप लोगों ने खुद अपने आपको तयार किया है, और छोटे मोटे जर्क आए भी, पथे नाई आई तो भी आपके body को आपने ऐसा बनाया है, कि आप major injury से बच गए हैं, तो मैं पका मानता हूँगा आप लोगों ने, काफी train किया होगा अपनी body को, काफी मेहनत की होगी तब जाके यह हुआ होगा, तो इसके लिए तो आप सब बधाय के पात रहें, साथिवां मेरे साथ हमारे मनसुगे माने विया जी है, खेल राजमंत्री बहंद रक्षा खरसी जी है, हमारी खेल जिगत में जिनों ने देश का नाम रोशन के है, पीटी विशा जी है, पर इस से आप सब बापिस आए हैं, आप सब का और आप सब के साथियों का भी, मेरे हाँ रदय से बहुत-बहुत स्वागत है, मैंने जिस उमंग से आपको पहर इसके लिए बिजाई दी थी, उतने ही उमंग से, मैं आज आपका फिर से स्वागत कर रहा हूँ, अगर इसका कारण ये नहीं है, कि कोई मिडल का टेली कितना हुआ, उसका कारण ये होता है, कि विश्व भारत के खिलाडियों की तारीब कर रहा है, उनके होसले, उनके डिसिप्लीन, उनके बिहेवियर, मेरे कानों कर सब जगह से बातें आती हैं, और ये सुनता हूँ तो बड़ा गर्व होता है, कि मेरे देश के खिलाड़ी मेरे देश के लिए ही खिलते हैं, मेरे देश के नाम को रती भर भी खरोज आ जाए, ये मेरा देश का एक भी खिलाड़ी नहीं चाहता है, और यहीं हमारी सबसे बड़ी पूंजी है, और उसके लिए ये पूरी टीम बहुत बहुत बधाई के पात्र है, साथियों आप सबने पूरी दुनिया में भारत की तिरंगे की स्थान बढ़ा करके देश वापस लोटना और मेरे निवास पर आपका स्वागत करने का मुझे अवसर मिलना, मैं इसे मेरा अपना गवरो मानता हूँ, और पेरिस जाने से पहले, जो जाते हूँ उनको भी पता होता है, कि हमें अपना बेस्ट देना है, और मैंने हमेशा यही कहा है सबको, कि आपको अपना बेस्ट देना है, और अपने दिया है, दूसरी बात हैं, हमारे खिलाडी उमर में बहुत छोटे हैं, और अभी से ये अनुभों मिला है तो आगे हमारे पास एक लंब़ी समय है अधिक एचिव करने का और वो आप जुरू करेंगे ये इस अनुभों का लाब देश को मिलेगा सजब पैरिक्रिस ओलिम्पिक्स भारत के लिए कई माईनों में आइतिहासिक रहा है इस ओलिम्पिक्स में देश के लिए जो रेकर्स बने वो देश के कोटी-कोटी नवजवानों को प्रिरना देंगे आप देखिए ओलिम्पिक्स के करीब सवाज सौल साल के इतिहास में ये मनु हमारी पहली बेटी ऐसी है जिसने भारती एक खिलाडी की रुप में इंडिविजियल इवेंट में दो मेडल जीते हैं हमारा नीदज पहला ऐसा भारती खिलाडी है जिन्होंने इंडिविजियल इवेंट में गोल और सिल्वर जीते हैं होकी में भारत ने बावन साल बाद लगातार दो बाव मेडल जीते हैं अमन ने केवल 21 साल की उमर में मेडल जीत करके देश को बिलकुल इतना प्रसंद कर दिया है और अमन के जीवन के विशे बाद देश जानने लगा है तो उनको लग रहा है कि भई व्यक्ति के जीवन की कठिनाईयों से भी इंसान अपनी आत्रास को सपन को संकल्ब को सिद्ध कर सकता है कठिनाई अपने अपनी जगा पर रह जाती है अमन ने करके दिखाया है विनेश पहली ऐसी भारतिय बनी जो कुस्ति में फाइनल तक पहुँची ये भी हमारे लिए बड़ा गर्व का विशे है ओलिम्पिक्स में साथ सुटिंग इवेंट्स में इंडियन सुटर्स फाइनल्स में पहुँचे और ये भी पहली बार हुआ है इसी तरह तिरंदाजी में धीरज और अंकीता पज़द के लिए खेलने वाले पहले भारतिय तिरंदाजी बने और लक्षर हमारा लक्षर हैं आपके मैचने तो पूरे देश का जोज बड़ा दिया है हमारे लक्षवी ओलिम्पिज में सेमी फाइनल तक पहुचने वाले एक मात्र पूरुस बैंड मिन्टन खेलाडी बने है हमारे अमिनाज शाबले इसने स्टिपल चेज के फाइनल में क्वालिफाई किया इस फॉर्मेट में ये भी फर्स्ट नहीं रहा साथियों हमारे जादातर मेडलिस्ट जैसा मैंने का आपने ट्वेंटीज में है बहुत छोटी आउक है आप सभी बहुत हुआ है आपके पास बहुत समय है बहुत उर्जा है और ये भी सही है कि टोक्यो के और पैरिस के बीच में नॉर्मली चार्व साल का समय रहता है इस बार तीन साल का ही समय था तो हो सकता है आपको एक साल और अगर मिला होता प्रक्टिस का तो शायद आप और नई कमाल करके दिखा देते है अभी लंबी केरियर में आप कई बड़े टुर्णामट खेलेंगे खेलना बन नहीं करना चाहिए रुकना भी नहीं जी एक भी मैच छोड़नी नहीं चाहिए ये युवादल इस बात का प्रमाण है कि स्पोर्ट में भारत का भविष्य कितना उज्वल रहने वाला है मुझे विश्वाद है पैरिस ओलिम्पिक्स भारतिय स्पोर्ट की इस उडान के लिए एक लॉंच पैट साबित होने वाला है ये टर्निंग पॉइंट है हमारा उसके बाद विजय ही विजय है दोस्तों हम रुकने वाले नहीं है साथिवाज भारत अपने हाँ वर्ल क्लास पॉर्ट इको सिस्टिम डेवलप करने की प्रात्विक्ता दे रहा है ग्राट सुट से आने वाले खिलाडियों को उनको तलाशना उनको तराशना ये भहुत जरूरी है हमने गाउं गाउं शहर शहर से युगा प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने के लिए खेलों इंडिया मुहीं शुरू की और मुझे खुशी है कि खेलों इंडिया से निकले 28 खिलाडि इस ओलेंपिक समू का हिस्सा बने है अमन है अनन्जीत है दीरज है सर्व जोथ है इन सब ने खेलों इंडिया एथलेट के रुप में अपनी जर्नी शुरू की थी और इससे हुआ ये है कि खेलों इंडिया में खेलना और जी भरके जीतना ये एक बहुत बड़ा एहम हिंडुस्तान का कारकम बन चुका है मैं इसको मैं मानता हूँ मैं खेलों इंडिया को और तबज्जु देनी है और ताकत देनी है उसी में से हमें अच्छे नए आपकी तरह ही खेलों इंडिया एथलेट की एक बड़ी फोच देश के लिए तयार हो रही है हमारे खिलाडियों को सुविधाओं और समसाधनों की कमी न पड़े ट्रेनिंग में दिक्कत न आए इसके लिए बजेट भी लगातार बढ़ाया जा रहा है सब को पता है कि किसी भी खिलाडी के लिए जादा से जादा कमपुटिशन में हिसा लेना कितना आवश्यक है मुझे संतोज है कि आलिम्पिक्स से के पहले आपको अनेकों इंटरनेशनल कमपुटिशन का एक्स्पोजर मिला है इतने सारे कोच और एक्सपर्ट्स डाहिट उपकराण और कोचिंग सब पर इतनी बारिकी से ध्यान वर्ल्ट लास फसिलिटी देने का प्रयास इस तरह की जुविधाओं के बारे में हमारे यहाँ पहले सोचा नहीं जाता था खिलाडी अपने नशीब पर मेहनत करता था देश के लिए कुछ करके आता था लेकिन आप एक पूरी इकोसिस्टिम बनी है यह केबल स्पोर्ट में देश की नितियों का बडलावा इतना ही नहीं है यह उस भरोसे का प्रतिक भी है जो देश अब अपनी युवापीजी पर बहुत ज़्यादा बरोसा करता है उसकी अभिवक्ती है चाहते हो आप सब देश की युवाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है मैं मानता हूँ आप मैंसे हर किसी के बारे में देश को देश की युवाओं को जाना से जादा जानना चाहिए यहाँ भी मेरी इच्छा है कि मैं हर किसी का नाम लेकर उसकी चर्चा करूँ विशेश का हुमारी बेटियों पिछली बार के तरह इस बार भी बेटियों ने ही अलिम्पिक में भारत की जीत का स्री गणिश किया है मनु को जिस तरह पिछली बार तक्नीकी कारणों से निराश होना पड़ा था फिर उन्होंने जो वापस ही कि अंकिता ने जीत तरह सीजन का अपना सरी और स्रेश प्रदशन किया मनिका बत्रा और स्रीजा अकुला ने भी सबका ध्यान खीचा है इसी तरह बागी खिलाडी भी रहे होकी में हमारे सर्पन साब उनके टीम ने दिखा दिया कि भारत की ताकत क्या है पी आर स्रीजेस ने ये बता दिया कि दवाल क्यों है जो मेडल जीता या जो एक पॉइंट या कुछ सेकंड से चूका उस सबने एक ही संकल पर दोराया ये सिलसला मैं मानता हूँ इससे देश के युवाओं को बहुत कुछ सिखने को मिलेगा साथियों हमारा भारत 20-30-6 Olympics की मेजबानी हासिल करने के लिए तैयारी कर रहा है बना जी वहाँ भी लाल के लिए से भी बोला है हम पूरी तैयारी कर रहे है ऐसे में इने ओलेंपिक्स में भी खेल चुके हैं उनके इन्पूट बहुत महत्वपूँ है आपने वहाँ बहुत कुछ अब्जर्व किया होगा बहुत कुछ देखा होगा ओलेंपिक की प्लानिंग से लेकर की वहवयाद की ववस्ताओं तक स्पॉर्ट्स मेनेजमेंट से लेकर इमेंट मेनेजमेंट तक आपने अनुहव अपने अब्जर्वेशन्स हमने इसको लिखे लेकर रखना चाहिए को सरकार को साजा करना चाहिए तागि हमें 20-30 सिख की तैयारी में यह जो छोटी-छोटी बारी चीज़े खिलाडी देख करके आता है उससे और जो कमी नजर आती है वो भी हमें 36 की तैयारी के लिए काम आएगी तो एक प्रकारते आप मेरी 36 की टीम के फोजी है आप सबको मेरी मदद करनी है तागि हम 20-30-30-6 में दुनिया में अब तक न हुआ हो ऐसा ओलिम्पिक करकर के मैंजवानी करकर दिखाए मैं चाहूंगा कि खेल मंत्रा इसके लिए एक ड्राप बनाए और सभी खिलाडियों से उनके डीटेल में फीड़बेक ले उनके सुजाव ले तो हम जुरूर तयारी अच्छी तरह कर पाएंगे साथ यह भारते स्पोर्ट में और कैसे इंप्रुमेंट हो सकता है इससे आइडियाज भी जो चीज खिलाडी बता सकता है जो चीज कोच बता सकता है वो हम मैनेजर लोग नहीं बता सकते जे और इसलिए आप लोगों के इंपूट बहुत जरूरी है आपके आइडियाज बहुत जरूरी है आप पर भविश के खिलाडियों को मोटिवेट करने उन्हें आगे बढ़ाने का भी दाईप्र है और लोग तैयार होने चाहिए आगे बढ़ने चाहिए आप सोशल मीडिया स्पेसेज पर युवाँ से जूड सकते हैं जूडते भी हैं करते भी हैं बाते उनको प्रेजित करें खेल मंत्रालव और दूसरी संस्ताय भी इस तरह से इंट्रेक्शन सेशन आयुजित करवा सकती हैं अलग अलग गुरूप के लोगों के साथ तो ये लोग अपना अनुभव शेयर करेंगे मेरे सामने शायद बोलते नहीं लेकिन बाहर तो बहुत कुछ बोल सकते हैं लोग साथियों आप सब से मुझे मिलने का अवसर मिला और जब आप आए और मैं आपको ऐसे ही जाने दू तो तो फिर बात अधूरी रह जाएगी और इसलिए मैं तो कुछ नो कुछ आपके जिम में काम छोड़ने ही वाला हूँ और पहले भी जब भी मैंने आपको कुछ कहा है आपने जुरूर उसको पुरा करने का प्यास किया है तेकि जो साथी टोक्यो अलेंपिक के बाद आये थे उन्हों मैंने स्कूलों में जाने और वहाँ से मिलने का अगरिक किया था और उन्होंने किया था उसका लाब भी हुआ है आज देश परियावरण की रक्षा के लिए एक पैड मा के नाम अभ्यान चला रहा है मैं आप सबसे कहूंगा आप भी उससे जुड़े अपनी मा को लेकर कि पैड लगाईए पैर इसको भी आतीजिए और पैड लगाईए अगर मा नहीं है तो मा की तस्वीर लेकर कि खड़े रही हो पैड लगाईए आप एसे जादा तर खेलाड़ी गाउं की पुरुष्ट भूमी से है सामान्य परिवार की पुरुष्ट भूमी से है आपने पैरिस में भी देखा है और इस बार के पैरिस के अलिम्पिक की विश्टत पा थी परियावण को प्रमोट कर रहे थे उन्होंने एन्वार्मेंट फ्रेंड़ी सारा वहाँ पर इकोसिस्टिम डेवलोग किया था आप भी अपने गाउं जाए तो वहाँ के लोगों को नेचरल फार्मिंग प्राक्रुटिक खेती केमिकल फ्री खेती हमारी धरती माता की भी रक्षा हम को करनी है ये बात उनको बताईए और इन सब के साथ दूसरे नवजवान सात्यों को पॉर्ट के जुढने के लिए फिटनेस के लिए उनको प्रेरीज करना चाहिए फिटनेस के तरफ आप ही उनको गाइड कर सकते हैं और मैं मानता हूँ कि इससे बहुत बड़ा लाग होगा सात्यों मुझे विश्वास है आप सब सदा सरवदा देश का नाम रोशन करेंगे विक्सित भारत के हमारी आत्रा युवाँ प्रतिभाओं की सभलता से और ज्यादा खुबसुरत बनने वाली है इसी कामना के साथ मेरी फिर से एक बार आप सबको बहुत बहुत शुप कामना है मेरे लिए आप सब एकईवर है आप मैंसे कोई ऐसा नहीं है जिसने कुई एकईव नहीं किया है और जब मेरे देश चे ऐसे नवज़बान कुई एकईव करके आते हैं तो उसी के भरोसे देश भी अचीव करने के तेहरी कर लेता है बहुत-बहुत बदाई बहुत-बहुत शुक्ता हमना है दोस्तों क्या है बेटम जी? मजा मा? अम दावाज जह है भी? ना सर हवे जाई हवे जाई मानी जो हाँ हाँ बिल्दू सबसे बहुत चोटी अचली थे हमारी 14 साल के एली बार कांचिजन उस दिन बेरा परिचे हुआ था आपकी एक फेमस रेसिपी है ड्रम स्टिक्स की जी वो काफी फेमस हुई है वाँ से हम सब के साथ बात करते हैं तो हम विटमिन-C रिज खेलाती हो सबको सबको रेकमेंट दरते हैं तो उलम्पिक हिलाडियों से पी एम मोदी ने बातशीत की है दरिसल आपको बता दे पेरिस उलम्पिक के बाद सभी खिलाडी वापस बतन लौट आए हैं और ऐसे में आज सभी खिलाडी जो है दिल्ली में प्रद्धान मंतुरी नरेंट मोदी से मुलागात करने किसे इस बार कुछ खास रहा पेरिस ओलम्पिक्स में उसके बारे में भी जानकारी दी जो पहली बार खिलाडी इस बार पेरिस ओलम्पिक्स में गई हैं उनसे भी पियम मोदी ने बात चीत की और जो खिलाडी जीत कराए हैं उनका मनूबल बढ़ाया और जो खिलाडी नहीं जीत पाए कोई मैडल उनको भी प्रुचाहित किया और कहा है कि इस बार पेरोस अनलपिक्ट में सभी खिलाडियों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और क्योंकि इस बार इंजरी जो है वो बहुत कम हुई है तो उसको लेकर भी पीमोदी की तरफ से कहा गया कि ये बहु कि अजुख कर दो अच्छा प्रुटब कर दो पेरोस अनलपिक्ट में जुह कर दो दमाने हए।